हेलो गूट मॉर्णिंग मैं हूँ अभी से एक प्राविसे कॉंपेटेशन कोचिंग यूटुब चैनल और मैं आपसे बात करूँ इस वीडियो में हाउ टू मेक लोको पालेट एंड टेकनिशन बिल्कुल सेम टॉपिक के साथ मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया लेकिन एक वीडियो में एक भाँ फिर से बता रहूं ताकि हमारे नए दर्शकों को पता चले कि लोको पालेट कैसे बनते हैं तो इसके लिए आपको इस वीडियो में जो हम चर्चा करें इस लिए इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखते रहेगा इसमें आपको हम सब कुछ ब इस वीडियो में कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि हम आपको एक एक चीज की जानकारी से लेकर करके तैयारी भी करवाते हैं सब कुछ तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना आपके लिए बहुत सब्सक्राइब साथ निकलती है दोनों का सिलेवस ही सेम होता है बस अंतर यह होता है कि लोको पालट बनने के लिए आपको आई टी आई आई जरूरी है जो कि सबसे इंपोर्टन जो सबसे ज़्यादा परचले में जो ट्रेड है इलेक्ट्रीशन फीटर बहुत ज़्यादा परचले डीचल मेकैनिक भी बन सकता है इलेक्ट्रोनिक मेकैनिक भी बन सकता है इसके लिए आप डिप्लोमा किये हैं इलेक्ट्रीशन से इलेक्ट्रीकल से मेकैनिकल से तो भी आप लोको पालट के लिए अपलाई कर सकते हैं या फ इस बिल्कुल साथ साथ ही निकलती है तो क्वाइलिफिकेशन की बात तो हो गई इसमें आपको बहुत साही लोगों का सवाल हो था कि कम सखम कितना पर्षेंट नंबर चाहिए तो पर्षेंटेज नंबर का चर्चा कहीं पर भी नहीं है रेलवे के जहां बस आपको पासिंग ह अब देखें इसका मेडिकल एस्टेंडर्ड तो इसका मेडिकल एवन होता है आपका आँख बीठा चसमे का होना चाहिए 6 by 6 होना चाहिए और प्रॉलम है वो नहीं होना चाहिए और इसके लाबा नॉर्मली यदि आपका सब कुछ है तो वह भी चलेगा आपकी हाइट हाइ इसले यदि आपका आँख बिल्कुल ठीक है 6 by 6 है और वीना कलर वीजन का है यदि आपने अभी तक चाहिए तो कोई दीकत होगा ने मेडिकल बिल्कुल नॉर्मली आपका निकल जाएगा एक जाम का जो लेवल है इस बार एक लेवल बढ़ा दिया गया जब हम प्रास किते तब दो ही लेवल था लेकिन इस बार जो है एक तरस बोल सते चार लेवल है बताए कौन सा एक्जाम होता है सबसे पहले आपका CBT1 एक्जाम होगा 75 मार्क्स का उसमें सिर्फ आपकी क्वाइलिफाइंग वहाँ पूछे आपका क्वाइलिफाइंग होना चाहिए उस एक्ज एक्जाम में जिसमें की जेनरल का 40% SC और OBC का 30% ST का 25% और जो PWD का 2% डिसकाउंट देता है मतलों क्या है जूट मिलता है वहाँ पर तो एक्जाम लेवल अब CBT1 पास करते फिर आते CBT2 CBT2 में दो एक्जाम होता है CBT2 पार्ट A, CBT2 पार्ट B, पार्ट A और पार्ट B दोन जिसमें सिर्फ आपका ट्रेड टेस्ट जिसमें आपको सिर्फ एक ट्रेड से ही कोश्चन आएगा यदि आपने इलेक्रीशन सेलेक्ट किया तो आपको इलेक्रीशन सेलेक्ट किया तो आपको वाइरमेंस आएगा अपने एलेक्रोनिक सेलेक्ट किया तो आपको कोश्चन सि जिसमें कि आपको 50% जो कोस्टन होगा 50 कोस्टन होगा math plus reasoning होगा 40 कोस्टन होगा basic science and engineering होगा और 10% कोस्टन होगा वो GK and current affairs होगा और यह रहापका exam एक तरह से आपको पहला exam CBT1 CBD2 में 2 paper और इसके बाद जो आपका होगा वो होगा आपका psycho test on computer screen इस बाद जो psycho test हो रहा है वो computer skin पर होगा और इस तरह से आपका तीन exam पास करने बाद आपका फिर verification होता है फिर medical होता है फिर ट्रेनिंग होता है फिर अपको assistant local pilot बना दिया जाता है तो यह थोड़ा सा लंबा चरह इसका exam है UPSC के तरह UPSC में फिर चार exam नहीं होता है लेकि इसमें होता है चार exam इसका syllabus की जहां तक बात करें cbt1 exam को जो syllabus हो सभी लोगों के लिए बिल्कुल सेम होता है इसका syllabus वह यह math reasoning science gk current affairs फिर cbt2 का syllabus मैंने आपको बता ही दिया cbt2 का part 1 में जो है math reasoning basic science and engineering current affairs फिर पार्ट बी में आपका सिर्फ और सिर्फ ट्रेड कर टेस्ट होगा आपने जो भी ट्रेड श्रेक्ट किया वो DGET का syllabus IT जो syllabus है पूरक पूरा syllabus आएगा और पार्ट और जो कि पार्ट बी में आपको आएगा 75 और बेसिक science and engineering क्या आएगा वो आपको electrical engineering mechanical engineering सम्मेस आएगा फिर ड्रॉइंग आएगा और इसके लाव फिजिक्स आएगा थ्वासर डीप से और psycho test होता है वो reasoning type का test होता है जो लोग psycho नहीं दिये अब तक उन लोग के लिए बिल्कुल यह अभूज पहली होगा लगिन जब हम 24 में psycho pass किया तो उसमें इसमें जो total psycho test होता है वो 17-18 type का test होता है जिसमें कि आपको 5 पूछता है सबसे पहला होता है memory test total tap का memory test होता है 5 या 6 होता है तो 6 में से कोई एक पूछता memory test number 2 जो हता है वो हता table test table test में होता है आपको या फिर table पूछ दे या फिर rock column पूछ दे या फिर आपको watch table पूछ दे दोनों में जो कोई एक पूछेगा नमबर 3 जो है बिल्कुल fix है वो आपको bricks test आएगा brick test उसमें होता कि brick आपको बताना हो कि ए जो brick side A जो है कितने और side को छूड़ रही है फिर नमबर 4 जो होता है yes no होता है और नमबर 5 जो होता है वो आपको बताना होता है कौन से angle पे लकीर है तो इस तरह से total 17-8 type को होता है जिसमें कि कोई 5 पूचता है तो इसमें जो सबसे important है तो memory test होता है इसको तयारी करने में कितना समय लगता है psycho test को तो यह 10 दिन काफी है psycho test को तयार करने के लिए यदि आप locopilot बनने वाले हैं तो अभी से अभी से आप psycho test के बारे मत सोचें नहीं उसका book को देखिए क्योंकि psycho test मनो वैग्यानिक test होता है और यदि आपके मन में अभी से कोई confusion बैठ गयी मन में तो आगे जाकर को और ज coaching ले सकते हैं दस दिन में ही आपकी खत्म हो जाती है psycho test बहुत ही आसान होता है बस वहाँ पे अपने दिमाग को साप रखना होता है सांत रखना होता बहुत ही आसानी सो निकल जाती है वह साइको test के उपर भी हम बहुत सारे वीडियो लाने वाले हैं तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लेजे तो आपको syllabus ही पता चल गया और psycho test के बारे में बता दिये थोड़ा सा अब बताते आपको best book, best coaching और how much time देखिए यहाँ पे कहीं आपको लिखा होगा अभिशेक सर लोको पालेट आररभी मुझभफपूर जी है मैंने 24 में आररभ जो 2018 में जो vacancy निकली थी इसमें मैंने लगभव में करी करें 10,000 से भी ज्यादा student का मैंने result दिया smart video coaching के मादम से और मेरे notes को परकर के उतने सारे student ने result निकाला group D और local pilot का तो अब बारी आप लोग की है एक बाद फिर से जो vacancy आईगी और यह vacancy 2019 के first मतलब की first महिने में लेगी लोको पालट और technician का तो इस vacancy को पास करने के लिए आप दो चीज़ कर सकते हैं पहले चीज़ आप notes मुआ सकते हैं हमारी coaching का जो कि आपको मेरे वाट्शेप पर इसका order करना होगा फिर आपको यहां से speed post भेह दिया जागा आपके सर तक आपके घर तक पहुंच आपके लिए तयार किये हैं हमने और वह बहुत ही आसानी से आप उसको पढ़ावी कर पढ़ भी सकते हैं और यदि आपके तयारी बहुत ही जादा कमजोर है उसको बिल्कुल जीरो लेवल से आप तयारी करना चाहते हैं आप अपने घर बैठे ही तयारी करना चाहते हैं और CBT-1 और CBT-2 की तयारी आपको बिल्कुल साथ-साथ ही करनी पड़ेगी जिसका की full syllabus होगा math, reasoning, science में physics, chemistry, biology, GK में history, geography, economics ये सब current affairs इसके लबाब basic science and engineering जिसमें आपको mechanical, electrical ये civil engineering ये सब का और इसके लबाब फिर आपको drawing भी सिखाएंगे और यही सब तो यानि कि ये आपको full syllabus की तयारी आपको लगेगा लगवा में 3 से लेकर 4 महिने का जो की मिलेगी आपके वाट्ट्रेप पे, smart video coaching का concept ही आपके वाट्रेप पे मिलती है video coaching, उसमें होता क्या कि आपको जब आप हमारा course खईते हैं तो इसमें होता क्या कि आपको हम एक group से add करते हैं local pilot group में आपको add करते हैं फिर उस group में daily आपको जिस्ता से आप जाते हैं किसी कोची में पढ़ने के लिए उसी ता से उसमें आपको daily एक एक चेप्टर का आपको वीडियो मिलेगा रात के नौबजे उस चेप्टर के वीडियो को link को आप जम बन तब देख सकते हैं उसमें आपको PDF में नोट्स में मिलेगी बिल्कुल फिरी में मिलेगी और आपको hard copy notes चाहिए master notes तो आपको पैसा दे के खईतना पड करना होगा और जो भी हम आपको video का link देंगे उस link पर जैसे क्लिक करते हैं हम हमारा यह class जो हम यहां पर पढ़ाए हुए हैं एक टॉपिक को सभी टॉपिक का video वहां पर खुलना शुरू हो जाएगा फिर आप उस video पर click करके वहां पर बिल्कुल एक लाइन से आप साथ में कॉपि पेन ले करके वहां पर बनाईएगा और वो coaching सबसे फास्ट इसलिए है क्योंकि आपको mathematics जो हम आपको सिखाते हैं वहां पर आपको सिर्फ एक महिने में आपको पूरा mathematics सिखाते हैं एक दिन में एक chapter एक महिने में पूरा पूरा book खतम और आपको 90% से उपर आपको त जास दिन लगेगे इस तरह से आपको हम तीन से चार मैंने कंदर पूरा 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 लोको पाल्ट स्लेवर्स हम आपको कवर करवा देते हैं वीडियो कोचिंग के माध्यम से तो आप मेरे वाट्शेप पे कॉंटक्ट करके आप इसका वीडियो का कोचिंग ले सकते हैं इसको कोई भी ऐसरो यह कोचिंग खास करें वयOffice Bureau के लिए बहुत ज्यादा फाइदय माननती है जिसकी ट्यारी बहुत ज्यादा जीरो है itself को अशतालिक्रिंग की और सब500 के उसके लब को से नो को परिषम में अचकी में और आप आसानी से उसको साँवर आपको पास जाम और टाइम मैनेजमेंट टेकनलोजी इसके लब आपको कौन-कौन सा टेकनिकल फॉल्ट नहीं करना ये सब चीक वारे में बाताते हैं इसके लब आपको जहां पर भी प्रॉल्म होती है उसको हम दुबारा से वीडियो अपलोड करके आपको हम समझा जते हैं कि आपको यहां प पाएगा उतना ज्यादा लेकिन हम कम समय में बहतर तैयारी करवा सकते हैं वही हुआ बेस्ट बुक में आप मास्टर नोस लीजे हमारा बेस्ट कोचिंग में आप हमारा समार्ट वीडियो कोचिंग लीजे और हाव मच टाइम इसको कितना समय लगा बस तीन से चार महने पुरा चीज मिल गया होगा आपको यदि मन में कोई कोशन है तो इसी वीडियो में प्लीज कमेंट किजे ये वीडियो में हमेंने बहुत सारी जानकाई दिये इसके बदले में आप प्लीज हमें लाइक कर दी इस वीडियो को और आप यदि पहली बार आरे चैनल पे तो प् नमबर है 8406 891116 थैंक यू सो मच अब तक इस वीडियो को देखने के लिए हम आपको फिर्टर मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए all the best for your next exam और हमारा एक इंगलिस का भी एक छोटा सा क्लास आ रहा यूटूब वाट्शेप पे स्मार्ट वीडियो कोचे में जो कि हम आपको एक महिने में आपको इंगलिस बोलना सिखाते हैं वो भी आप मेरे को जोइन कर सकते हैं थैंक यू सो मच आपको फिर्टर मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और वीडियो में आपको एक जोटाएं किसी और वीडियो में